हजारी बाग जिले में विधी व्यवस्था संधारन को लेकर उपायुक्त आदित्य कुमार आनन देवं पुले सदिक्ष्यक मनोज रतन चौखे ने समाहर नाले सभागार में संयुक्त रूप से सभी ठाना प्रभारी प्रखंड इपम अंचल अधिकारियों के सांथ उचस्तर ये बैठक की बैठक को संबोधित करते हुए उपायुक्त ने कहा कि विकत दो वर्षों से कोबिड महामारी के कारण लौ एंड ओर्डर्स की नियमित बैठक नहीं की जा सकी इस दोरान उन्होंने कहा कि छीट पूट वारदातों से जिले के छवी दुमिल होती है इसलिए ये ज़रूरी है कि अपराधियों पर सक्ती से नकेल की जाए कोरोना महामारी की स्तिती पूर्व के मुकाबले अध समान नहीं इसलिए पुलिस प्रशासन विधी वबस्ता को लेकर नए सीरे सिर रन्नीती के तहत कारे करे अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करे ताकि आने वाली देश-विदेश की खबरें आपको मिलती रहे